दोस्तों, गाय भैंस को जूं चिचड़ी हो जाती है तो पशुपालक भी परेशान होता है और जिस गाय भैंस को जू चिचड़ी हो जाती है उसका वो खून पी जाते हैं। एक चीचड़ एक दिन में एक ग्राम खून पी जाता है। तो ये जो आप मेरे इस साइड में मैं चित्र दिखा दूंगा आपको करंज का तेल, दूसरी साइड में दूसरा चित्र दिखा देता हूँ आपको रस कपूर, इधर ही आपको दिखा देता हूँ साधारण नमक। इन तीनों चीज़ों की मदद से हमें ये खिलाना नहीं है बल्कि शरीर के ऊपर लगाना है। तो जिस गाय भैंस को जूं चीचड़ हो जाए उसके लिए पहले भी हमने वीडियो बनाई है, हम इस देसी नुस्खे से अपनी गाय भैंस के जूं चीचड़ को मार सकते हैं। तो हमें कौन सी चीज़ किस मात्रा में लेनी है, कब लगानी है और क्या सावधानी रखनी है, तो ये सारी बातें जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जिस गाय भैंस को चीचड़ हो जाते हैं, सबसे अच्छा इलाज तो यह है कि आप ज़मीन को अपनी को बैक्टीरिया से फ्री करके रखें। तो ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि जहाँ पर कच्ची ज़मीन होती है वहाँ पर ये बार बार पनपते रहते हैं। तो उसके लिए हमने एक देसी बात बताई थी, कुछ लोगों को पसंद आई और कुछ को नहीं आई कि आप बड़े लेवल पर यदि पशुपालन करते हैं तो आपके बाड़े में मुर्गे मुर्गी को ज़रूर रखें। मुर्गे मुर्गी पशु के शरीर से तो नहीं छुटाते हैं, लेकिन शरीर जो ज़मीन में उनको दिख जाता है उनको वो छोड़ते नहीं। यानी कहने का मतलब है कि उनकी ग्रोथ आगे नहीं होने देते। ये तो रही एक बात है कि ज़मीन कच्ची है तो उसके लिए केवल एक ही उपाय है कि मुर्गे मुर्गी को रखें। अब दूसरी बात है कि पशु को जूं चीचड़ लग गई है तो उनको कैसे मारें, तो उसके लिए इन तीनों चीज़ों का हम एक मिश्रण बनाएंगे। करंज का तेल, साधारण नमक और रस कपूर। अब इनकी मात्रा को सुन लें कि क्यों। तो इसमें हमें करंज का तेल लेना है 100 मिलीलीटर, अंदाज़ा आपको आ जाएगा, हर जगह बड़ी आसानी से मिल जाता है। 10 ग्राम हमें लेना है साधारण नमक और 10 ग्राम लेना हमें कपूर। अब कपूर के बारे में बात आती है कि कौन सा कपूर, वो कपूर लेना हमें रस कपूर, जो पूजा में काम में लिया जाता है, जिससे आग जलाई जाती है। जब हवन यज्ञ करते हैं तो आजकल ज़्यादातर उसी से आग जलाई जाती है। वो कपूर लेना हमें 10 ग्राम। अब हमें इनका करना क्या है, इन सारी चीज़ों को हमें इस तेल में मिला लेना है। इस नमक को भी जो हमने 10 ग्राम लिया था और जो कपूर लिया था हमने 10 ग्राम, उसको भी इसमें मिला लेना है। पशु को जहाँ पर भी खासकर पैरों के यहाँ आसपास लगे हुए रहते हैं, पूंछ में लगे होते हैं, और किसी के बाल यदि बड़े हो जाते हैं तो पूरे शरीर पर भी ये लगे होते हैं। इन तीनों चीज़ों को मिलाकर किसी साफ रुई से या कपड़े से इस तेल में डुबोकर जहाँ जहाँ भी वो जूं चिचड़े लगी हुई है वहाँ पर पशु को लगा देना है। कितने दिन लगाना है दोस्तों, पहले दिन में ही आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। और फिर भी आपको लगता है कि अब ये मरे नहीं तो दूसरे दिन भी इसको हम लगा सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
जूं चीचड़ की चाहे आप एलोपैथी दवा यूज करते हो या कोई देसी दवा यूज करते हो, उसके साथ आपको एक सावधानी हमेशा ही रखनी चाहिए कि जब भी आप ऐसी कोई चीज़ लगाते हो तो उस पशु को ज़्यादा देर धूप में हमें नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम है और कई लोग गलती क्या करते हैं कि कोई भी दवा लगाकर पशु को धूप में बांध देते हैं, उनको लगता है कि ज़्यादा काम करेगा। कई बार देसी भी और एलोपैथी दवाइयाँ भी जो स्प्रे वगैरह आती हैं बड़ी बड़ी ही हानिकारक होती हैं, पशु को एलर्जी हो जाती है। तो जिस भी पशु को आप ये लगाएं उस पशु को ज़्यादा देर धूप में न रखें। तो इस प्रकार इस करंज के तेल, रस कपूर और साधारण नमक से हम अपने पशु के जूं चीचड़ को मार सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।